तो हेई गाइस वेल्कम बैक टो न्यू व्लॉग और आज हम लेकर आए फिर से निया वीडियो तो गाइस आप लोग कैसे हो तो फिलाल मैं अभी घर पे हूँ जैसे के आप लोग देखते हैं घर तो फिलाल जैसे के आप लोग सब जानते हैं अभी लॉगडाउन चल रहा है और आज चल रहा है तेरा तारिक आज है 13 अफ एप्रिल और कल तो खुलने वाला आता 14 तारिक था लेकिन फिर से लॉगडाउन हो गया एक्स्टेंड कर दिया तीन तारिक तक क्या क्या जा सकता है करोणा वाइरस तो फिलाल गाइस जैसे की देख सकते हैं देख सकते मेरा ब इसलिए मैं एरबन डाला हुआ था हाँ तुवाइस मैंने एरबन डाल लिया यह काफी अच्छा भी लग रहा है एरबन डाले हुआ हां तो मैं बोड रहा था कि लॉकड़ाउन बोर रहे तीन तरीक तक खुल जाएगी तो ऐसे तो घर बैटे-बैटे काफी ज्यादा बोड हो रहा हुँ मैं अभी तो फिलाल टिक्टॉक वीडियो बना रहा हुँ थोड़ी थोड़ी और चाह कर रहा हुँ और बस ऐसी गुम रहा हुआ घर पे बैटे-बैटे मतलब ऐसी गर पे पूरा घर का वाकराउंट कर रहा हुँ मैं आपको काफी जल्दी मेरा पूरा घर का पूरा एकदम क्या बोलते हैं फुल वॉकराउंड दिखाऊंगा पूरा घर नीचे से लेके पूरा छट तक पूरा दिखाऊंगा आपको और मजा भी आपको काफी ज्यादा आने वाले है लाइक कर दो मतलब क्या बोलना तो फिलाल गाइस रुख जाईए दिखातो हूं इध करो सब्सक्ते रॉड बने सब्सक्तर तरस है यह अको चर्छेरचा यह कुशिसरा के अंदर में घुसादि नग। थोड़ी बहुत ऐसा करके और अभी दूनों साइड में मतलब यह रखके यह ओपन होता है दिखातों में यह वाला जो है ना दो किलों का रहता है तीन किलों का रहता है यह ओपन कर सकते ओपन करके हम में इससे अभी फिलाल जिम चला रहा हूं यासे कि आप लोग जानते हैं यह लोगडान में कुछ बंद है तो फिलाल में वक ओट्स घर पी कर रहा हूं बोडी देखो अभी तो फिलाल थोडा कम है क्यार कोई बात नहीं बड़ा लेंगे बोडी बोडी मतलब वक आउट करते-करते हैं कभी कभार में खाना भी पका लेता हूं इसमें मतलब जो हता खाना पकाना खाना भी कभी कबार पका लेता हूं में जैसे की कुछी दिन पहले मैंने डेलो गोना कॉफी भी बनाया था जो कि अभी काफी ज्यादा ट्रेंडिंग हो रहा है इंटरनेट में तो उसका वीडियो एक शेर करता हो आप लोग को देख लीजे बहुत मज़ा आने ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं है इन वीडियो भी बनाया था देख लीजे तो गाइड यहां पर मैंने लिए इंस्टेंट कॉफी और मैं अभी एड़ करूंगा थोड़ा बहुत शूगर इसके अंदर और इसके बाद मैं एड़ करूंगा थोड़ा वाम वाटर अब इस तो काइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहां पर यह कॉफी काफी अच्छे से डेंस हो गया है अब हम और ज्यादा मिक्स करेंगे ताकि और अच्छा डेंस इसमें आया है ताकि एक अच्छा मिक्स्चर बन जाए इस कॉफी का तो मैंने यहां पर ले लिया है थोड़ा दूद उसके अंदर हम डाल देंगे थोड़ी बहुत आइस क्यूब्स जिससे दूद थोड़ी ठंडी हो जाए और डाल देंगे इसमें मिक्स्चर तो गाइस अभी अपने एड करते हैं मिक्स्चर जो की काफी अच्छा लग रहा है अभी अब लोग स्प्रिंकल करेंगे थोड़ी इंस्टेंट कॉफी तो गाइस कुछ ऐसा लुक मिल रहा है हमारे डैल गोना कॉफी का जो की काफी अच्छा है और बहुत खूब सूरत है पीने में और यह काफी ज्यादा टेश्टी दोस्तों तो यहां पर गाइस वीडियो हो गया खतम उसका तो कैसा लगा आपको मेरा यह वीडियो डैलो गोना कॉफी का तो मैंने सब कुछ दे दिया नीचे कैसे कैसे इसको बनाते है इसको और सैथ मैंने एक दो तीन चार मैंने बोले तो मेरेकों दस मिली बारा मिनिट लग गय तै बस बनाने मिले बारा से पंदराफो कि अबी घर बाल काट लू हो और बाल काट सकता है मम्मी तो फिलान में सुबा से यही करते रहता हूं एक बार इस घर में आता हूं फिर एक बार जाता हूं नीचे एक बार जाता हूं उपर यही काम है बस फिलान मेरा मेरा तो भी कोई काम नहीं है तो मैं आप लोगों को दूंगा पूरा घर का वॉकराउंड आप लोगों काभी मज जोड़ दो कैसी लगी आपको मेरी ये डेलोगाना कॉफी डेलोगोना कॉफी की वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज भाई सब्सक्राइब करतो मेरे मतलब मेरे चैनल को और लाइक करतो प्लीज क्योंकि मैं ये वीडियो सब आप लोगों के लिए बनाता हूँ ताक बहुत जल्दी आने वाला है तिल देन लाइक कर दो आगे आगे अच्छी कंटेंट्स लाने वालों में ऐसे तो पूरा रूम देख लिया पहले आपने तो मिलते हैं पूरी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बी सेफ फ्रॉम करोना वाइरल्स बीसेफ मिलते आपको नेक्स्ट वीडियो है बाँ बाइ बीसेफ